हमारे सक्सेस गुरु ए के मिश्रा सर जो इसके फाउंडर चेयरमैन हैं, वो अक्सर कहते हैं कि Chanakya ias academy न केवल भविष्य के नौकरशाह बनाता है, बल्कि एक अच्छा नैतिक गुणों के साथ, चारित्रिक गुणों के साथ एक अच्छा नौकरशाह बनाने की कोशिश करता है।
नमस्कार, आप News4Nation देख रहे हैं, मैं हूं आपके साथ वंदना। बीपीएससी की तैयारी कर रहे बच्चों के लिए Chanakya ias academy ने मॉक इंटरव्यू लेकर के आया है। बच्चों को कैसे और भी ज़्यादा इम्प्रूव करना है, बच्चे में, बच्चों में और कैसे ज़्यादा जो है डेवलप करना है, इसको लेकर के लगातार इसके पहले भी जो है Chanakya ias academy द्वारा मॉक इंटरव्यू किया गया था, एक बार फिर से किया, किया जा रहा है। इस बार क्या कुछ नया है, बात करने की कोशिश करेंगे। हमारे साथ रीजनल हेड हैं डॉक्टर कृष्णा सर। आ, क्या इस बार कुछ नया खास है सर बच्चों के लिए मॉक इंटरव्यू?
देखिए क्या है, मॉक इंटरव्यू जो पर्सनालिटी को टेस्ट करने के लिए आयोजित की जाती है, उसके लिए बच्चों को ट्रेन करने की कोशिश हम लोग करते हैं। हमारी कोशिश ये होती है कि इंटरव्यू लाइक इन्वायरमेंट में उसी तरीके के पैनल, जिस क्वालिफिकेशन के पैनल आयोग में होते हैं, उसी क्वालिफिकेशन के आसपास के लोगों को बिठा के, जिनका कि अपना व्यापक अनुभव हो, रिटायर्ड आईएएस, आईपीएस और बड़े अनुभव वाले लोगों के द्वारा बोर्ड का गठन किया जाता है और उनके साथ इन बच्चों का इंटरेक्शन कराया जाता है मॉक इंटरव्यू के रूप में। बिल्कुल इंटरव्यू लाइक कंडीशन होता है, जहां पर बच्चे जाते हैं, उनसे सवाल पूछा जाता है इंटरव्यू की तरह और वो उसका जवाब देते हैं। ये सारी चीज़ें रिकॉर्डेड होती है। फिर बच्चों को फीडबैक दिया जाता है, स्टूडेंट्स को फीडबैक दिया जाता है और ये सारे रिकॉर्डिंग को उन्हें सीडी में दे दिया जाता है कि जाइए देखिए आप कि आपने अपना इंटरव्यू कैसे दिया है, फीडबैक में क्या-क्या चीज़ें कही गई है और इसको पुनः आप इम्प्रूव करके आइए और फिर इम्प्रूवमेंट को हम लोग रिकॉर्ड करके आपको देंगे, उसमें फीडबैक देंगे और बताएंगे कि भाई आपने क्या इम्प्रूव किया और, और क्या करने की आपको ज़रूरत है। तो कुल मिला जुला कर Chanakya ias academy की ये स्पेशलिटी है। हमारे बोर्ड मेंबर <clears throat> हाईली क्वालिफाइड होते हैं, उसी लेवल के होते हैं जिस लेवल के बोर्ड मेंबर उसी अनुभव के होते हैं। पिछली बार या इस बार भी एसपी गौर साहब हैं जो यूपीएससी के भी चेयरमैन रह चुके हैं, रिटायर्ड आईएएस हैं, 75 बैच के या 74 बैच के। एम एन विश्वनाथन सर है, <clears throat> वो भी 72 बैच के रिटायर्ड आई आईएएस हैं। तो इन सबों का, आ, श्रीवास्तव साहब हैं, वो, वो भी रिटायर्ड आईएएस हैं। तो इन सबों का बड़ा अनुभव होता है। लक्ष्मी सर हैं, वो भी रिटायर्ड आईएएस हैं। तो इस तरीके के लोगों का बड़ा अनुभव होता है। हमारे पास अभी दो बोर्ड चल रहा है, आगे विद्यार्थी और बढ़ेंगे। तो पिछली बार हमने चार चार बोर्ड चलाया है, पाँच पाँच बोर्ड चलाया है एक साथ साइमल्टेनियसली। तो ये सारे लोग हमारे साथ जुड़े हुए हैं जो बच्चों को न केवल इंटरव्यू में गाइडेंस देते हैं, बल्कि इनके मार्गदर्शन में तो हम क्लास करिकुलम और कोर्स डिज़ाइनिंग तक का काम करते हैं। हम लोग सारा चीज़ इन सबों को दिखाते हैं, बताते हैं कि आखिर क्या करना चाहिए क्लास में और किस तरीके के इम्प्रूवमेंट की आवश्यकता है। तो ये सारी चीज़ें Chanakya ias academy की अपनी स्पेशलिटी है। सिक्सटी एट्थ BPSC का अभी मेंस का रिज़ल्ट आया है और उसके लिए मॉक इंटरव्यू हमारा यहाँ कंडक्ट हो रहा है। इसी बीच में यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन का भी रिजल्ट आ गया है। यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन की तैयारी के लिए, इंटरव्यू की तैयारी के लिए दिल्ली में हमारे ब्रांचेस पर मॉक इंटरव्यू की व्यवस्था की गई है, वहाँ भी प्रारंभ हो रहा है। तो इस तरीके से विद्यार्थियों को उनके अंतिम एग्जामिनेशन के लिए व्यापक पैमाने पर तैयार किया जाता है। और हमारा एक तरीके से कहिए, मुझे खुशी भी होती है ये बात शेयर करने में कि स्ट्राइक रेट काफ़ी अच्छा है। हम जो लोगों को गाइड करते हैं उनका चयन अच्छे प्रतिशतता में देखने को मिलता है। तो ये हमारी स्पेशलिटी है। तीस वर्षों का हमारा अपना क्रेडेंशियल, क्रेडिबिलिटी, अनुभव, तमाम सारी चीज़ें हैं जो विद्यार्थियों के साथ हम शेयर करते हैं कि वो अपने अंतिम एग्जामिनेशन अर्थात इंटरव्यू में किस तरीके से चीज़ों को करें जिससे कि बेहतर नंबर प्राप्त करें। इसमें उनके ड्रेसिंग सेंस से लेकर उनके उठने, बैठने, बात करने, सवालों का उत्तर देने, इन तमाम चीज़ों की टेक्निक सिखाई जाती है कि कैसे कैसे करेंगे। सवाल के उत्तर क्या होंगे ये तो खैर डिपेंड करेगा वहाँ, लेकिन ये सारी चीज़ें उनको बताई जाती है कि आप कैसे चीज़ों को हैंडल करेंगे। और इसी कारण से इतने अनुभवी टीम के द्वारा उनको लगातार गाइड और फीडबैक दिया जाता है, गाइड किया जाता है, फीडबैक दिया जाता है। इसके कारण उनकी सफलता अच्छे संख्या में होती है। तो इसी की कोशिश है। आज से देख ही रहे हैं आप, यहाँ प्रारंभ हो चुका है इंटरव्यू गाइडेंस प्रोग्राम और लगातार विद्यार्थियों की डिमांड आ रही है। तो आगे भी हम लोग बोर्ड का बोर्ड और बढ़ाएंगे और भी बोर्ड की संख्या बढ़ाएंगे। फर्स्ट वीक ऑफ जनवरी से इंटरव्यू शुरू हो रहा है, तो उसके लिए बच्चों को तैयार कर रहे हैं।
निश्चित तौर पर काफ़ी संख्या में बच्चे जो हैं यहाँ आए हुए हैं। आ, सवाल यह भी है कि क्या सिर्फ Chanakya ias academy के ही स्टूडेंट्स इस हिस्सा ले सकते हैं या फिर जो स्टूडेंट्स चाहते हैं कि हम एक मॉक इंटरव्यू दे सकते हैं तो क्या उनके लिए भी आप?
देखिए, इस एग्जामिनेशन का तीन आयाम है, पीटी, मेंस और इंटरव्यू।
मैं अक्सर कहता हूँ कि तीनों सम्मिलित रूप से तैयार, तीनों को सम्मिलित रूप से तैयार करना चाहिए, लेकिन अलग-अलग भी तैयारी लोग करते हैं। हमारे पास Chanakya ias academy से तो बड़ी संख्या में लोग सेलेक्ट होकर इंटरव्यू के लिए तैयारी कर ही रहे हैं, साथ ही बड़ी संख्या में बाहर के स्टूडेंट भी इस कोर्स में एडमिशन लेकर अपनी तैयारी कर रहे हैं। तो बाहर के स्टूडेंट भी आएंगे, इसमें एडमिशन लेंगे, अपनी तैयारी करेंगे, ठीक है ना। तो इसलिए इसमें कोई दिक्कत नहीं है कि सिर्फ Chanakya ias academy के लिए ये है, बाहर के स्टूडेंट भी इसमें एडमिशन लेके इस कोर्स में, जिसका नाम हमारे यहाँ इंटरव्यू गाइडेंस प्रोग्राम है, इसमें एडमिशन लेके वो अपनी तैयारी कर सकते हैं और अपने परीक्षा को तैयार करके और सफलता की तरफ आगे बढ़ सकते हैं।
ये कब तक के चलेगा?
आ, मेरे ख्याल से दिसंबर लास्ट तक ये हम लोग चलाएंगे, दिसंबर लास्ट तक चलाएंगे। रीज़न ये है कि उसके बाद वो थर्टी फर्स्ट और एक के बीच की स्थिति बनेगी तो दो चार दिन डिस्टर्ब रहता है और फिर चार तारीख से इंटरव्यू शुरू ही हो रहा है, तो इसलिए हम लोग लास्ट दिसंबर तक चलाएंगे इसको।
जिस तरह से Chanakya ias academy का सब जगह जलवा देखने को मिल रहा है, इस बार भी कुछ ऐसा ही आप उम्मीद करते हैं?
ज़रूर मिलेगा। देखिए क्या है, मेहनत हमेशा रंग लाती है, ये हम लोग भी विश्वास करते हैं और अपनी विद्यार्थियों से भी वही मेहनत कराने की कोशिश करते हैं। और आफ्टर ऑल हम जो बताते हैं उसको वो जब फॉलो करते हैं तभी उनका सिलेक्शन होता है, ठीक है ना। तो हमारी कोशिश होती है कि हम भी अपने आप में लगातार सुधार करते रहें और विद्यार्थियों को भी उस सुधार से रूबरू कराएं, परिचित कराएं, ताकि वो भी उस हिसाब से अपने आप में सुधार लाएं और एग्जामिनेशन के डिमांड को समझें और अपने सिलेक्शन की तरफ तेज़ी से आगे बढ़ें।
निश्चित तौर पे Chanakya ias academy एक ऐसा इंस्टीट्यूट है जो कि पढ़ाई के साथ साथ फुल, अ, बच्चों को जो है एक तरह से कहा जाए कि, अ, सिलेक्शन तक होने तक के जो है पूरी दमखम के दमखम के साथ जो है वो कोचिंग दी जाती है।
जी हाँ, बिल्कुल, हम साथ रहते हैं उनके जब तक उनका सिलेक्शन नहीं होता है, बिल्कुल उनके साथ हैं। और साथ साथ Chanakya ias academy अपने क्लासेस में अपने विद्यार्थियों को, हमारे सक्सेस गुरु ए के मिश्रा सर जो इसके फाउंडर चेयरमैन हैं, वो अक्सर कहते हैं कि Chanakya ias academy न केवल भविष्य के नौकरशाह बनाता है, बल्कि एक अच्छा नैतिक गुणों के साथ, चारित्रिक गुणों के साथ एक अच्छा नौकरशाह बनाने की कोशिश करता है।
बिल्कुल, अ, निश्चित तौर पे। तो क्या ये आगे भी ये जारी रहेगा?
हाँ, बिल्कुल जारी रहे जी।
बहुत बहुत शुक्रिया बात करने के लिए। तो आपने सुना कि क्या कुछ कहना था Chanakya ias academy के regional head doctor Krishna sir का, जिन्होंने बताया कि ये मॉक इंटरव्यू जो है वह दिसंबर तक चलने वाला है। आने वाले समय में और भी जो है Chanakya ias academy जो है बच्चों के लिए बेहतर से बेहतर करने वाला है। उम्मीद करते हैं कि अगर आप तक के भी अब, अ, किसी भी इंस्टीट्यूट को लेकर के चिंतित हैं या फिर आप अभी भी सोच विचार कर रहे हैं तो Chanakya ias academy आपके लिए जो है वह स्वागत के लिए तैयार है। इस खबर बस इतना ही। सहयोगी गौतम के साथ News4Nation Patna.